मार्च माह 2024 से जून 2024 तक का समय तुला राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन चार महीनों के तुला राशिफल के बारे में। ये जो चार महीने हैं यानी जून तक का मध्य वर्ष समाप्त होगा और ये जून तक का समय आपके लिए कैसा होने वाला है, आपके पर्सनल जीवन के बारे में जानेंगे, आपके करियर के बारे में जानेंगे, आपके व्यवसाय के बारे में जानेंगे, शिक्षा और स्वास्थ्य के बारे में जानेंगे और साथ में वीडियो के अंत में कुछ ऐसे उपाय जो आपके लिए बड़े ही हितकर साबित होंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं, क्योंकि यहाँ आपको अपनी राशि से जुड़ी हर एक जानकारी समय पर मिलेगी। तो हमारे जो चैनल है उसका नाम चेंज हो चुका है, Amrita Astro के नाम से चैनल बदल दिया गया है अनोखे टोटके की जगह। तो देखिए, यहाँ तुला राशि के लोगों के लिए मैं सबसे पहले इन चार महीनों में ग्रहों की स्थिति की अगर बात करूं तो पहले शनि से बात करते हैं। शनि पूरे वर्ष आपके पंचम भाव में ही है। अभी शनि अस्त अवस्था में है, लेकिन पंद्रह मार्च को शनि उस उदय हो जाएंगे। तो शनि पंचम भाव में ही रहेंगे और यहाँ से आपके तीन भावों पर दृष्टि डालेंगे, जो कि है सप्तम पर, एकादश भाव पर और द्वितीय भाव पर इनकी पूर्ण दृष्टि बनी हुई है। दूसरे ग्रह है देवगुरु बृहस्पति। देवगुरु बृहस्पति एक मई तक आपके सप्तम भाव में है, जहां से आपके पहले, तीसरे और ग्यारहवें भाव को देख रहे हैं। उसके बाद वो आपके अष्टम भाव में चले जाएंगे, जहां से वो आपके बारहवें भाव को, दूसरे भाव को और चौथे भाव पर दृष्टि डालेंगे। यानी तीन दृष्टियां होती हैं इनकी। अब राहु की अगर बात करें तो राहु आपके छठे भाव में मीन राशि में मौजूद हैं। ये इसी में रहने वाले हैं, क्योंकि इनका राशि परिवर्तन तेरह महीनों अठारह महीने का होता है, ये यहीं रहेंगे। केतु आपके बारहवें भाव में विराजमान है, तो ये भी यहीं रहने वाले हैं। बाकी अगर मैं ग्रहों की बात करूं, जैसे शुक्र हो गए आपकी राशि के स्वामी हो गए, बुध देव हो गए, मंगल देव हो गए, तो इनका जो राशि परिवर्तन है, तो मंगल की अगर बात करूं तो मंगल का जो राशि परिवर्तन है वो मार्च के महीने से और जून तक आपके चौथे, पांचवें, छठे और सातवें भाव में गोचर करेंगे। ये चार भाव आपके मंगल की वजह से यहाँ प्रभावित होने वाले हैं। शुक्र आपके राशि के स्वामी हैं। शुक्र का जो राशि परिवर्तन है कुंभ राशि में, मीन राशि में, मेष राशि में इनका गोचर होगा शुक्र का। और बुध हर पंद्रह बीस दिन में राशि बदलते हैं, तो इनका भी राशि परिवर्तन रहेगा। तो अब इनका जो प्रभाव है वो कैसे आपको प्रभावित करने वाला है, चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे करियर के बारे में कि आपका जो करियर है वो आपको किस तरह के प्रभाव देने वाला है।
तो यहाँ अगर मैं शनि की बात करूँ, शनि के आपके पांचवें भाव में होने से आप बड़े अपनी बुद्धि से काम करेंगे, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, नौकरी करते हैं आप, चाहे व्यापार करते हैं वहाँ प्रगति भी होगी, आपके मित्रों के द्वारा आपको लाभ मिलेगा और साथ ही इस अवधि में आप धीरे धीरे ही सही लेकिन आप अच्छा रिजल्ट प्राप्त कर पाएंगे। वहीं आपके करियर में राहु का भी विशेष प्रभाव रहने वाला है। राहु कहाँ है? आपके छठे भाव में बैठे हैं। छठा भाव जो होता है ये छठा, आठवां और बारहवां, ये भाव अच्छे नहीं माने जाते, लेकिन जब इस भाव में पापी ग्रह बैठा हुआ हो तब उसका रिजल्ट अच्छा होता है। तो राहु आपके लिए धनार्जन करने में सफलता दिलाएंगे, आपको इस साहसिक कामों में प्रगति देखने को मिलेगी, व्यावसायिक क्षेत्रों में भी आपको उन्नति होगी, आप अपने शत्रुओं के ऊपर हावी रहेंगे, शत्रुओं का भी नाश कर पाएंगे और अगर आप कृषि जैसे कामों से जुड़े हुए हैं तो वहां आपके लिए अनुकूलता बनी रहेगी। केतु आपके बारहवें भाव में बैठे हैं। बारहवां भाव कौन सा होता है? बारहवां भाव होता है आपके सुख सैया का भी होता है, खर्चे का भी होता है, विदेश से भी ये जुड़ा होता है। तो यहाँ आप अपने मातृभूमि से थोड़ा दूर जाकर हो सकता है काम करें, ऐसी स्थिति यहाँ बन सकती है। आ, लेकिन ओवरऑल हम देखेंगे तो चीज़ें जो हैं वो अच्छी होने वाली हैं। अब देखिए मंगल की वजह से आपके लिए इस समय बहुत अच्छे रिजल्ट प्राप्त होने वाले हैं, क्योंकि मंगल आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाला है, जैसे धन लाभ दिलाएगा, उच्च पद की प्राप्ति कराएगा। और अगर इस दौरान आपका विवाह होता है तो विवाह के बाद आपके भाग्य उन्नति के भी चांसेस बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये चीज़ें भी अच्छी होंगी। कार्यों में जो महत्वपूर्ण आपके काम हैं उनमें आप आगे भी बढ़ेंगे और सफलता भी मिलेगी। ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देने वाले हैं सभी ग्रह मिलकर। आपकी राशि के स्वामी की जहाँ तक बात है तो आपके राशि के स्वामी के द्वारा भी आपको व्यापार में सफलता मिलेगी। देखिए व्यापार करने वाले लोगों के लिए दो महीने बहुत अच्छे होने वाले हैं यहाँ, कब से? मार्च से और जून तक। एक तो अप्रैल का महीना बहुत उत्तम रहेगा और एक जून का महीना। इन चार महीनों में ये दोनों महीने ऐसे होंगे जहां आप अपने व्यापार में सबसे ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा, आपके करियर में सबसे ज़्यादा लाभ आपको देखने को मिलेगा। ये दोनों चीज़ें, ये दो महीने बहुत ही उत्तम रहने वाले हैं। इस दौरान गुरु का राशि परिवर्तन है। गुरु एक मई को राशि बदलेंगे और एक मई से ये कहाँ आ जाएंगे? ये आ जाएंगे वृषभ राशि में। तो एक मई तक आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट गुरु के द्वारा देखने को मिलेंगे। सप्तम भाव में रहकर आप व्यापार भी अच्छा कर पाएंगे और अपने करियर में सफलता भी प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद जब इनका राशि परिवर्तन होगा तो ये आपके अष्टम भाव में चले जाएंगे और अष्टम भाव में जो गुरु बैठेंगे तो ये आपके तीन भावों पर दृष्टि डालेंगे। एक तो आपके बारहवें भाव पर होगी जो गुरु का अपना है मीन राशि, और एक आपके द्वितीय भाव पर होगी धन भाव पर, और एक आपके चौथे भाव पर होगी। अब देखिए यहाँ दो, ये जो इनकी दृष्टियां हुई अष्टम भाव में बैठकर, धन लाभ कराने वाली हैं, बहुत अच्छा लाभ आपको होगा। परिवार से सुख मिलेगा, आपको भूमि, भवन, वाहन सारी चीज़ों पे खुशियाँ मिलेंगी। आपके लिए कुटुंब का साथ मिलेगा, आप वाहन आदि की खरीदारी कर सकते हैं और साथ ही साथ आपके लिए यात्राओं का योग भी बनेगा। विदेश यात्रा का योग भी यहाँ बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो आपके लिए उत्तम रिजल्ट यहाँ आपको मिलने वाले होंगे। व्यापार के मामले में और यहाँ नौकरी के मामले में देखिए चीज़ें जो हैं वो अच्छी होने वाली हैं। एक छोटी सी चीज़ है कि जो शनि है, शनि का एक परिवर्तन है, नौ ऐसे परिवर्तन ऐसा नहीं, 30 जून से ये परिवर्तन है। 30 जून से 15 नवंबर तक क्या करेंगे शनि, वक्रत्व काल में जाएंगे, तो वहां आपको सावधानी रखनी है। लेकिन हम जून तक की ही बात करें, 30 जून तक की ही, तो तब तक स्थितियां जो है वो काफ़ी अच्छी होने वाली हैं। चलिए अब आ जाते हैं आपके प्रेम संबंध और आपका वैवाहिक जीवन और पारिवारिक जीवन, ये तीनों चीज़ें आपके लिए कैसी होने वाली हैं। तो पति पत्नी के साथ जो आपका जो बॉन्ड है वो अच्छा रहेगा, बस थोड़ा स्वास्थ्य आपका प्रभावित हो सकता है, स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखें। मौसमी बीमारियों की आप कह सकते हैं उससे थोड़ा प्रभावित हो सकता है, वैसे अच्छा रहेगा। और ये समय आपके लिए प्रेम जीवन के लिए मई के बाद सबसे ज़्यादा उत्तम है। मई के बाद बहुत अच्छा रहेगा, आपको बहुत कम परेशानी देखने को मिलेंगी, विवाह के योग भी बनेंगे। और ऐसा भी एक समय होगा जो आपके रिश्तों में गलतफहमियां हो गई हैं, मई के बाद वो दूर हो जाएंगी गलतफहमियां। सकारात्मक संबंध आपका रहेगा, सकारात्मक बातचीत रहेगी। और जून तक का जो समय है ये आपके लिए सबसे उत्तम समय रहने वाला है आपके रिश्तों के लिए। बहुत अच्छा, आप अच्छे निर्णय भी ले पाएंगे और एक दूसरे को वक्त भी ज़्यादा दे पाएंगे। एक दूसरे के प्रति वफादार रहें, ईमानदार रहें, तो आपके लिए ये समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है, क्योंकि ग्रहों की स्थितियां कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छी बनी हुई हैं। अब इस जो ये जो जून तक का समय है, यहाँ प्रेम विवाह के भी प्रबल योग बन रहे हैं। अपने रिश्तों को लेकर अगर आप संजीदा हैं तो आपके लिए प्रेम विवाह का बहुत अच्छा योग बना हुआ है, जो कि एक तो मार्च के महीने में भी आपका बहुत रोमांटिक समय है, मार्च के महीने में भी आपका जो प्रेम विवाह का योग है और प्रेम जीवन के लिए भी अच्छा बना हुआ है। इसके अलावा वैवाहिक जीवन भी आपका इस दौरान अच्छा रहेगा। पारिवारिक जीवन की अगर मैं बात करूं तो पारिवारिक पारिवारिक जीवन के लिए शनि तो पंचम भाव में ही है, तो पारिवारिक सामंजस्य तो बना रहेगा। और सूर्य और मंगल की वजह से आपके भाई बहनों को भी कोई उपलब्धि प्राप्त हो सकती है। मार्च के महीने में थोड़ा सा तनाव आपको देखने को मिल सकता है पारिवारिक जीवन में, तो लड़ाई झगड़े से बचने की कोशिश करें, इससे जितना दूर रहेंगे उतना अच्छा रहेगा। लेकिन परिवार के साथ सहयोग देंगे, महत्वपूर्ण कामों में कामयाबी भी हासिल करेंगे। और हाँ, आप अपने भाई बहनों के लिए प्रेरणादायी रह सकते हैं, इससे आपको काफ़ी खुशी भी मिलेगी। तो ठीक ठाक ये पारिवारिक जीवन रहने वाला है।
इसके अलावा जो 15 मार्च से 23 अप्रैल तक का समय होगा, तब आपको जो मंगल का गोचर होगा वो आपके पंचम भाव में होगा। उस समय आपको अपने संतान का विशेष ध्यान रखना है कि उसकी संगति ना बिगड़े, संगति पर ध्यान रखें और उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखें। किसी वाहन वगैरह चलाते हैं तो सावधानी पूर्वक चलाएं। तो इस समय अवधि को बस थोड़ा ध्यान रखें, क्योंकि मंगल का जो ये गोचर है ये आपके लिए अच्छा नहीं होगा पंचम भाव में। पंचम भाव संतान का भाव होता है, तो इसलिए संतान का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना होगा। अब शिक्षा की अगर मैं बात करूं तो शिक्षा के क्षेत्र में शनि पंचम भाव में है, ये शिक्षा का भाव भी होता है और आपके चौथे भाव के स्वामी हैं। तो आपको एक तो अपने जो आपका एजुकेशन है उसको विस्तार देने का मौका मिलेगा, अपनी एकाग्रता को आप बढ़ा पाएंगे, पढ़ाई पर ध्यान भी दे पाएंगे। और मार्च का महीने से मई के महीने तक ये ज़्यादा चुनौतीपूर्ण हो सकता है, तो यहाँ आपको मेहनत ज़्यादा करनी होगी। मार्च से मई तक का आप ध्यान रखें कि इस समय अवधि में आप ज़्यादा फोकस्ड रहें, चुनौतियाँ आएँ उनसे घबराएं नहीं, दृढ़ निश्चय बनाकर रखें, पढ़ाई पर ध्यान दें, वरना समस्या हो सकती है अगर इन चीज़ों को नहीं करेंगे तो। और अगर आप प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये वर्ष राहु की कृपा से, जून तक की मैं बात कर रही हूँ, कृपा आपको दिलाएगा, सफलता दिलाएगा, लेकिन आपको बस फोकस बनाकर रखना है। उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं तो आपके लिए ठीक ठाक समय रहने वाला है, मनचाहे आप परिणाम प्राप्त कर सकते हैं अगर आपने थोड़ा सा फोकस अपना बढ़ा दिया तो। गुरु जो है वो ज्ञान के स्वामी हैं और गुरु का राशि परिवर्तन हो जाएगा। गुरु का राशि परिवर्तन अष्टम भाव में होगा। अष्टम भाव में गुरु का परिवर्तन आपके लिए ठीक ठाक होने वाला है शिक्षा के क्षेत्र में। तो ओवरऑल अगर मैं कहूँगी तो शिक्षा के क्षेत्र में भी ये समय आपके लिए अच्छा होने वाला है। अब बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की। तो स्वास्थ्य संबंधी जो आपको थोड़ी बहुत दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं वो पेट से जुड़ी हुई समस्याएं हो सकती हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब पेट से जुड़ी समस्याएं क्यों हो सकती हैं? गुरु बृहस्पति 1 मई को आपके अष्टम भाव में आ जाएंगे, केतु आपके 12वें में बैठे हैं, राहु आपके छठे में बैठे हैं और शनि आपके पंचम में बैठे हैं। तो बस थोड़ी सी सावधानी आपको रखनी है। अब बात करते हैं हम उपायों के बारे में कि क्या उपाय करने आपके लिए अच्छे होंगे। एक तो मंगलवार के दिन आपको उपाय करना है। मंगलवार के दिन किसी भी मंदिर में जो एक तिकोना झंडा होता है ना, दो मुखी झंडा लगाना चाहिए। मंदिर में तिकोना दो मुखी झंडा लगा दें, ये एक अच्छा आपके लिए उपाय रहेगा। और दूसरा, शुक्रवार के दिन देवी लक्ष्मी की पूजा करें और कभी-कभी खीर का भोग लगाकर वो खीर भी आप अपने परिवार में खिलाएं और आप भी खाएं। इन उपायों को कर लें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आई है तो कमेंट करें और लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।